हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और अगर आप लोग और आप लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। और हाँ, मुझे फुल सपोर्ट करिएगा फ्रेंड्स। तो अभी देखिए फ्रेंड्स, अभी ना इवनिंग का टाइम हो रहा था और दिया बाती मैं घर में मैं कर चुकी हूँ। और उसके बाद यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मेरे पैर ना ठंड में बहुत ज़्यादा ही फटते हैं, मेरी एड़ियाँ जो है ना बहुत ज़्यादा फटती है। तो अभी जो है ना ठंड भी लग रही थी तो मैं सॉक्स वगैरह पहन रही थी। तो उससे पहले ना मैं अपने पैरों के एड़ियों पर जो वैसलीन होता है ना, मैं वो लगा लेती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेरे पैर फटते हैं और फिर ना बहुत ज़्यादा दर्द भी होने लगता है जब ज़्यादा फट जाता है तो। तो इससे इसलिए ना मैं क्या करती हूँ ना कि जब भी मैं सॉक्स पहनती हूँ ना तो उससे पहले जो है मैं वैसलीन वगैरह कुछ लगा लेती हूँ पैरों में, ताकि जो है थोड़ी राहत मिले मुझे। तो यहाँ पर देखिए मैं सॉक्स वगैरह पहन लेती हूँ। बच्चों को मैंने पहना दिया है और बच्चे बाहर खेल रहे हैं और उनके पापा हैं वहाँ, उनको देख रहे हैं। और मैं यहाँ पर दिया बाती करने के लिए घर में आई थी, तो दिया बाती करके और यहाँ पर मैं सॉक्स वगैरह पहन लेती हूँ और छोटा मोटा कुछ काम है वो करूँगी। उसके बाद जो है आ, खाना वगैरह मैं रात का बनाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा मतलब अंधेरा अंधेरा सा हो गया था। ऐसे तो मोबाइल में नहीं दिख रहा है, साफ़ दिख रहा है, लेकिन हाँ अंधेरा तो हुआ था। तो यहाँ पर देखिए बच्चों के जो जूते होते हैं ना स्कूल के, तो वो ना सूखे नहीं थे। जैसे कि अभी छोटा दिन करता है तो आ, कपड़े धोते नहाते मुझे ना दस बज जाता है, तो फिर कपड़ों को सूखने देने में साढ़े दस हो जाता है। तो जल्दी से मोज़े ना अभी सूखते नहीं हैं, जूते मोज़े नहीं सूखते हैं। तो अभी जो है मैं छोड़ दी थी, सारे कपड़े मैं लेकर गई थी चार बजे, लेकिन इन जूते को मैंने छोड़ दिया था। तो उसके बाद जो है दिया बाती करने के बाद जब मैं छत पे तुलसी मंदिर में मैं दिया जलाने के लिए गई ना, तो मैंने वहाँ पर जूते देखे, तो फिर मैं जो है जूते वगैरह मैं ले आई हूँ अभी। और अभी यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं अभी साढ़े छः हो रहा था शाम का, और अभी मैं जो है मतलब शाम नहीं रात ही बोल सकते हैं आप, क्योंकि अब पाँच बजे ही जो है दिया बाती का टाइम हो जाता है और साढ़े पाँच बजे तो अंधेरा ही हो जाता है। तो अभी जो है साढ़े छः का टाइम हो रहा था, तो अभी मैं यहाँ पर आटा गूंद रही हूँ। और ठंड के दिनों में ना मैं जल्दी ही खाना बना देती हूँ, क्योंकि छोटा दिन करता है तो बच्चे स्कूल से आते हैं डेढ़ बजे, फिर वे लोग कपड़े वगैरह चेंज करते हैं, खाना वगैरह खाते हैं और फिर वे लोग ट्यूशन चले जाते हैं, तो वो दोपहर में बिल्कुल भी रेस्ट नहीं कर पाते हैं, मतलब सो ही नहीं पाते हैं। और छोटे बच्चे हैं तो अभी देखिए मैं जल्दी खाना बना दूँगी और उनको खिला दूँगी, ताकि ना क्या होता है ना फिर बच्चे बिना खाए ही सोने लगते हैं, तो वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो मैं जल्दी जल्दी अपना काम कर रही हूँ।
तो यहाँ पर देखिए आटा जो मेरा गूंद गया है, अब बच्चे ना अभी उनके एग्ज़ाम्स चल रहे थे तो मेरा दिया बाती करने के बाद ना मैंने उनको एक घंटे तक उनको पढ़ाया है क्योंकि उनके एग्ज़ाम्स हैं टेस्ट एग्ज़ाम है उन लोगों का। तो उन दोनों को मैंने थोड़ी देर के लिए पढ़ाया है, उसके बाद जो है बच्चे अभी खेल रहे हैं और मैं जो है यहाँ पर खाना बना रही हूँ और फटाफट से। और अभी ना फ्रेंड्स मैं सिर्फ़ रोटी ही बना रही हूँ और दोपहर में मैंने ज़्यादा सब्ज़ी बना दी थी क्योंकि ठंड के दिनों में ना होता है कि हमें रात में ना कभी-कभी नहीं बनाने का मन करता है खाना, क्योंकि सुबह बच्चों के लिए नाश्ता बनाओ, फिर दोपहर में खाना बनाओ और मतलब इतना छोटा दिन करता है ना कि बच्चे तो छोड़िए हम लोग भी रेस्ट नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए जो है दोपहर में मैंने ज़्यादा ही सब्ज़ी बना दी थी तो आलू, पालक और बैंगन की मैंने सब्ज़ी बनाई थी। तो वो बचा हुआ ही है तो सिर्फ मैं अभी रोटी बनाऊँगी और रोटी में थोड़ा बहुत घी लगा दूँगी और बच्चों को मैं दे दूँगी वही खाने के लिए। और ज़्यादा रोटी भी मैं नहीं बना रही हूँ मतलब जित, उतना ही रोटी बनाती हूँ जितना रात में ही ख़त्म हो जाए। एक आध बचे तो चलेगा क्योंकि फिर बच्चों की स्कूल होती है ना सुबह में तो फिर उन लोगों के लिए नाश्ता वगैरह बनाना पड़ता है तो वो रह, फिर ना रोटियाँ रह जाती है। तो ऐसे ही करती हूँ मैं। और अभी जो है ना बच्चे खेल रहे थे वहाँ पे और वो लोग क्या करते हैं ना कि कभी टीवी चालू कर देते हैं, कभी खेलने लग जाते हैं तो इसी तरह से और शाम है, ठंड है तो कहाँ जाएँगे बच्चे बाहर, थोड़ी देर बाहर में खेले थे। उसके बाद मैं दोनों को घर ले आई थी क्योंकि ठंडी ठंडी हवा चल रही थी बाहर में और अभी जो है ना ठंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दी गई है और हम लोग तो किसी तरह रह लेते हैं लेकिन बच्चों को उतना पता नहीं होता है कि हमें का मतलब अपने ना सर में टोपी वगैरह पहन के रखना है, मोजे वगैरह, वो ये लोग उतना नहीं जानते हैं। तो कभी टोपी खोल देते हैं, कभी जैकेट खोल के रख देते हैं, लेकिन उन लोगों को ना उनसे ठंड लग जाती है। और अभी वो मौसम है ना जिसमें बच्चे सबसे ज़्यादा बीमार होते हैं तो इसलिए जो है मैं बच्चों को थोड़ी देर के लिए बाहर खेलने दी और जैसे ही अंधेरा हुआ ना तो फिर मैं दोनों को घर लेकर चली आई थी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो है ना मेरा रात का खाना वो बन गया था। खाना क्या सिर्फ रोटी ही बनाई मैं और दूध मैंने गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है। तो अभी यहाँ पर देखिए मैं दे रही हूँ बच्चों को खाना और साथ-साथ में मैं भी खा लूँगी। तो हस्बैंड जी नहीं खाएंगे और मैं आज दोपहर में जल्दी ही खाना खा रही थी तो मुझे भी लग गई है भूख। उन्होंने कहा कि वो लेट से खाएंगे तो फिर मैं खा लेती हूँ और बच्चों को भी मैं दे दूँगी खाने में और साथ में ही खा लूँगी, फिर अकेले ना खाने का मन नहीं करता है। तो यहाँ पर देखिए मैं बच्चों को सबसे पहले दे दूँगी और उन लोगों को परोस के अच्छे से पानी वगैरह दे के उसके बाद मैं अपना खाना लेकर बैठूँगी। तो यहाँ पर देखिए ना अभी मैं गर्म पानी कर रही हूँ बच्चों के लिए, तो गर्म पानी ही मैं देती हूँ बच्चों को पीने के लिए ना, फिर उनको खांसी हो जाती है और ख़ासकर रात में। तो यहाँ पर देखिए बच्चे खाना खा चुके हैं और मैं भी खा ली हूँ खाना और जितने भी बर्तन हैं ना वो सारे मैं धो दूँगी यहाँ पर और सबको मैं वॉश बेसिन में डाल देती हूँ। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से था मेरा आज का व्लॉग और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ना मेरे vlogs पसंद आते हैं। और vlogs पसंद आते हैं ना तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। हम फिर मिलेंगे एक अच्छे से नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए friends thank you, bye bye. और मेरे वीडियोस को लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स और शेयर भी ज़रूर करिएगा।